हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम बनाने जा रहे हैं हैदराबादी स्टाइल टमाटर की चटनी विथ मेथी लीव्स। मीन्स टमाटर की चटनी के साथ हम मेथी लीव्स भी डालेंगे जो टेस्ट में बहुत ही यूनिक है और ये शाही स्टाइल से हमने बनाया है। उसको बनाने के लिए हमको चाहिए तीन टमाटर, थ्री गार्लिक, दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक, दो काजू, तीन बादाम और तीन रेजिन और एक चम्मच खसखस और उसके साथ हमको धुली हुई मेथी लीव्स चाहिए। हम क्या करते हैं, मेथी लीव्स को लार्ज क्वांटिटी में लाते हैं, फिर उसको धो के हम चॉप करके ऐसे जिपलॉक बैग में रख देते हैं और आपको जब भी चाहिए ना तब हम निकाल के सब्जी में डाल लेते हैं, ऐसा हम करते हैं। तो अभी हमको तेल में, नॉट तेल में बट पैन में थोड़ा तेल लेना है और इसको तेल को गर्म होने देंगे। इन the mean time हम अदरक, हरी मिर्च और गार्लिक इसके साथ ड्राई नट्स और खसखस का पेस्ट बना लेंगे। मीन्स टमाटर के अलावा जो भी चॉपिंग बोर्ड में था ना सबका पेस्ट बना लेंगे। और इन the mean time तेल हमारा गर्म हो गया है, इसके अंदर हमने पंचफोरन डाला है। अब जब हमारा पंचफोरन ब्राउन हो जाएगा ना तब हम इसके अंदर टमाटर डाल लेंगे। रिमेंबर, टमाटर डालने के बाद तुरंत ही लीड को रख देना ताकि हमारा ऑयल स्प्लेटर नहीं होगा इससे। और हमने एक टमाटर, आधा टमाटर भी डाल दिया ग्राइंड करने के टाइम पर, ताकि हम टमाटर का पानी ही यूज़ कर सके और हमको पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पे हम पूरे के पूरे टमाटर डाल लेंगे। अब हम इसको ढक के पकने देंगे। इस टमाटर को आप फाइनली चॉप भी कर सकते हैं और बड़ा बड़ा भी चॉप कर सकते हैं। हमारे पास टाइम नहीं था इसलिए हमने इसको बड़ा बड़ा चॉप किया था। अगर आपके पास टाइम को हो तो आप छोटा भी चॉप कर सकते हैं। और ये हमारा पाँच से दस मिनट के बाद ये आप देख सकते हैं हमारे टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं। और इसको ज़्यादा सॉफ्ट करने के लिए हमने इसमें डाला है नमक, धनिया जीरा पाउडर तीन चम्मच हमने डाला है। और इसके अंदर हम थोड़ा सा एक चम्मच जितना पाव भाजी मसाला डालेंगे और एक चम्मच जितना हम सांभर मसाला डालेंगे। और इसको हम प्रॉपरली स्टर होने के लिए रखेंगे।
आप जब भी टमाटर चटनी बनाए ना तो उसके अंदर थोड़ा सा पाव भाजी मसाला और थोड़ा सांभर मसाला डाल देना, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा।
अब हम इसको पूरे पूरा हमको पकाना है और आप स्पैचुला से ऐसे मैश भी कर सकते हैं अगर आपको बड़े बड़े पीसेस लग रहे हो तो।
हम यूजुअली क्या करते हैं, क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं होगा, हम उसको बिग बिग चॉप कर लें, फिर या स्पैचुला की मदद से हम ऑलवेज उसको छोटे छोटे पीसेस में कर देते हैं। अब हम इसके अंदर हमने जो ग्राइंडेड पेस्ट किया था ना, वो हम डाल देंगे, जिसके अंदर काजू, बादाम, रेजिन था, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और खसखस था, जिसका हमने पेस्ट बनाया था टमाटर को डालकर, वो हम डाल देंगे इसके अंदर। इस पेस्ट से क्या होगा कि हमारे टमाटर you know कई बार वो ग्रेवी टाइप नहीं होते हैं, तो इससे हम ग्रेवी टाइप हो जाएगा।
अब हम इसके अंदर थोड़ा सा टमाटो सॉस डाल लेंगे, इससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा और ये एकदम रिच ग्रेवी भी बनेगी इससे। और इसको हम प्रॉपरली मिक्स कर लेंगे। अब हमको सभी चीज़ों को प्रॉपरली पकाना है, क्योंकि हमने वो काजू का भी पेस्ट डाला था, काजू और बादाम का, वो टमाटो सॉस भी डाला था। इसके अंदर हम थोड़ा सा ग्राइंडर में बचा है ना वो उसको उसके अंदर पानी डाल के वो सभी पेस्ट निकाल लेंगे, ताकि हमारा कुछ भी वेस्ट नहीं हो जाएगा और सारे का सारी हमारा ग्रेवी के अंदर आ जाएगा। अब हमें इसको प्रॉपरली पकाना है ढक के। आप कोई भी चीज़ बनाएगा तो याद रखिएगा, जब भी आप भुनाई करते हैं प्रॉपर तो इसका टेस्ट ऑटोमेटिकली ही आ जाता है। तो हम इसे भी हम प्रॉपरली भुनाई करेंगे ढक के और इसको पकाएंगे जब तक हमारा ऑयल रिलीज नहीं हो जाता, यानी और शाइनी नहीं हो जाता तब तक। इसको हम पाँच मिनट पकाएंगे और ये देखिए हमारा पाँच मिनट के बाद अब हम इसके अंदर पकाने के बाद ही हम इसमें मेथी डाल देंगे। जो मेथी को हमने फ्रीज़र में रखा था ना, वो हम डाल देंगे। अगर आपके पास फ्रेश मेथी है तो वो भी डाल सकते हैं, हमारी फ्रोज़न फ्रेश है। इसको भी हम प्रॉपरली मिला देंगे। इस भाजी का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है टमाटर की चटनी में। हमारे सन है ना, हमारा बेटा, वो मेथी की भाजी की सब्ज़ी नहीं खाता है, तो इसके लिए हमने ये रेसिपी क्रिएट की थी। इसको हमने टमाटर की चटनी के अंदर ही डाल दिया था, ताकि वो ना मेथी की भाजी का एकदम वो फ्लेवर आता है ना, वो नहीं आता, कड़वापन ज़रा भी नहीं आता इससे। ये एकदम खट्टी मीठी बनती है टमाटर की चटनी। और इसको हम पकाएंगे और जैसे कि आप देख सकते हैं अब you know ऊपर ऊपर थोड़ा सा तेल रिलीज़ हो चुका है। अब हम इसके अंदर थोड़ी सी लाल मिर्च और थोड़ा सा पाव भाजी मसाला डाल देंगे और आपको नमक चाहिए तो नमक भी डाल देना और इसको हम प्रॉपरली मिक्स कर लेंगे।
इसके अंदर है ना बटर आप एंड में डालोगे ना तो बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। हमारा बटर फिनिश हो चुका था इसलिए हमने बटर नहीं डाला था, पर आप जब भी कोई भी टमाटर की चटनी बनाए ना उसके अंदर बटर डाल दीजिए ना, साथ में पाव भाजी मसाला, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। अब हमने थोड़ा मसाले को पकने के लिए एक से दो मिनट ऐसा पका है और ये हमारी टमाटर की चटनी बनकर तैयार हो गई है। क्योंकि हमको इसमें शाइनी चाहिए तो बटर तो है नहीं, तो हमने थोड़ा सा घी डाल दिया। घी भी चलेगा पर बटर बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। तो आप है ना, आपके पास बटर है ना तो बटर भी डालिएगा, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और ये हमारी टमाटर की चटनी बनकर तैयार हो गई है। आप इसको ब्रेड के साथ भी खा सकते हैं, बटर ब्रेड के साथ, you know bread को बटर में थोड़ा सा लगाकर उसको थोड़ा सा टोस्ट करके इसके साथ खा सकते हैं। इसको आप पराठे के साथ खा सकते हैं। हमने तो चपाती के साथ खाया था, पर ये बहुत ही टेस्ट में अच्छा बना था। आप भी इसे बनाएगा, बनाने में एकदम सिंपल है। और ये हमारी टमाटर की चटनी बनकर तैयार हो गई है। I hope ये हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching, bye.